आज हम मौजूद हैं घोसी लोकसभा के एक छोटे से गांव पलीगढ़ में, जो मऊ जनपद में आता है और घोसी लोकसभा क्षेत्र है, और यहाँ किसानों के बीच मौजूद हैं और उनसे ये पूछना चाहते हैं कि आने वाली सरकार किसकी। तो आप पहले अपना शुभ नाम बताएंगे।
लल्लन सिंह।
क्या करते हैं आप?
मैं तो किसानी करता हूँ।
किसानी करते हैं। अच्छा, ये बताइए कि जो सरकार अभी रही है, जैसे मोदी सरकार रही है, इसने आप लोगों के लिए कितना लाभ का काम किया?
इन्होंने तो सारा नुकसान ही नुकसान किया, नोटबंदी किया, उससे नुकसान हुआ। गा ये भैंसों के पड़वे जो हैं ये घूम रहे हैं देश के पूरे नुकसान कर रहे हैं, फसल को बर्बाद कर दिए एकदम। जगह जगह हर खेतों में दस दस पंद्रह पड़वे घूम रहे हैं, एकदम इनका महत्व खत्म हो गया। भैंस गाय का दाम कुछ नहीं है, सब खत्म हो गया, पूरे किसानों की बर्बादी हो रही है। जब से भाजपा आई पूरा नुकसान किया, पूरा तबाही मच गया देश के अंदर।
तो अब तो एक बड़ा अच्छा चांस हम लोगों को लोकतंत्र में मिलता है वोटिंग का। इस समय लोकसभा के चुनाव होने हैं, तो आप ये बताइए कि इस समय कांग्रेस गठबंधन, सपा बसपा गठबंधन और भाजपा गठबंधन, ये तीन गठबंधन जो है बड़े बड़े जो आपके बीच हैं, आप किसके साथ जाना चाहेंगे?
हम तो जो है कि बहुजन समाज पा, समाजवादी पार्टी और बहुजन, यही सरकार सबसे अच्छी है और अच्छा काम किया इन्होंने। हिंदुस्तान में सबसे रिकॉर्ड तोड़ काम किया। जब रक्षा मंत्री मुलायम सिंह थे, मुलायम यादव थे, उन्होंने सैनिकों के लिए जो सियाचिन ग्लेशियर कारगिल के अंदर या सियाचिन ग्लेशियर के अंदर अनाउंसमेंट किया गया, जो बीपी सिंह ने पाँच सौ रुपये किए थे, उसके बाद मुलायम सिंह जब गए, पाकिस्तान ने गोलीबारी जब शुरू किया तो इन्होंने रक्षा मंत्री रहते हुए एक सैनिक की डेड बॉडी उसके परिवार से मुलाकात या देखने के लिए उन्होंने एक अच्छा ऐसा मौका दिया जो रक्षा मंत्री होते हुए कोई हिंदुस्तान में ऐसा नेता आज तक कोई पैदा नहीं हुआ किसी पार्टी के अंदर, जो सैनिक के परिवार और उसके सैनिक के बारे में कोई सोचने वाला नहीं था। भाजपा तो प्रोपेगेंडा और देश का बवालबाजी बता करके हिंदुस्तान को बर्बाद कर रही है और भ्रष्ट फैला रही है चारों तरफ। नोटों की बंदी के जो लिए किया, नोटबंदी किया किया, ये तो घोटाले एक एक कर रही है जिसको किसी के समझ में नहीं आ रहा है। केंद्र में उसकी सरकार, राज्य में उसकी सरकार, सारे भ्रष्टाचार करे, हिंदू मुस्लिम या सभी को लड़ा रही है, लड़ा करके राजनीति कर रही है। और इस पार्टी को, भाजपा को इस बार देश से उखाड़ फेंकना चाहिए।
अच्छा, क्या आपको ये लगता है जैसे मोदी जी ने कहा था सबका साथ सबका विकास, तो आप लोगों का विकास कुछ हुआ है क्या?
कुछ भी विकास नहीं हुआ था। सबका साथ सबका विकास इन्होंने तो भ्रष्ट किया, इन्होंने तो राजनीति फैला करके ढोंग रचा, जिससे हिंदू मुस्लिम भाइयों को लड़ाया, अयोध्या अयोध्या राम मंदिर के लिए लड़ाया। इसकी तो हर जगह जो जो भी है इसकी निम्न या गलत नियत है, इसकी कोई नियत सही नहीं है। इस सरकार को दोबारा हिंदुस्तान के अंदर आना नहीं चाहिए, नहीं तो हिंदुस्तान का नामो निशान मिट जाएगा।
अच्छा, क्या आप समझते हैं कि किसके आने से आपका लाभ होगा, किसानों का लाभ होगा, हिंदू मुस्लिम का लाभ होगा? मतलब कौन सी सरकार ऐसी होगी जो सबके लिए सबका साथ सबका विकास वास्तव में लेके चलेगी?
सबसे समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी, इन्होंने जो गरीब हैं, अछूत हैं, इनको मिला करके जो देश में सरकार बनेगी, वो देश तरक्की करेगा, हिंदुस्तान का नाम रोशन होगा और हिंदुस्तान अच्छा निभाएगा, सभी भाई भाई मिलकर रहेंगे। और जब तक भाजपा अगर रहेगी, राजनीति और कूटनीति हिंदुस्तान को बर्बाद करेगी।
अभी आपने पड़वे की बात की कि पड़वों से जो खेत आपके बर्बाद हो रहे हैं, अभी हम आ रहे थे तो मालूम हुआ कि आवारा पशु जैसे पहले नील गाय वगैरह थी, अब छुट्टा गाय और सांड से भी आप लोग ग्रस्त हैं। क्या इस बारे में क्या कहना चाहेंगे?
इस बारे में तो ये कहना चाहेंगे कि किसी किसान का खाने भर के लिए अनाज नहीं है, फ़सलें नुकसान हो रही हैं, तबाही मच रही है, हाय हाय जनता कर रही है। जो पहले पशु बेचे जाते थे वो बेचते नहीं है, लेकिन एक्सीडेंटल से और उनकी मौतें अधिकांश और मलेरिया या बीमारी का ग्रसित हर गाँव के लिए, हर सीटे के लिए बर्बादी की ज़रिया बन रही है। तरह तरह के रोगे पैदा हो रहे हैं, तरह तरह की गंदगियां पैदा हो रही हैं। सरकार ने जो वादा किया था कि प्रदूषण हो रहा है, ये गाड़ियां पेट्रोल और डीजल की हटाई जाएं और इसके बाद गैस की लगाई जाए, लेकिन इससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। उससे तो और तबाही मच रही है, जो कि ये काम नहीं करके पशु रोडों रोड पर पड़े मरे पड़ते हैं, टक्कर लगते हैं, एक्सीडेंट होता है, हर रोज कम से कम हज़ारों की संख्या में पशु बर्बाद हो रहे हैं। हाय हाय तबाही, जो पशु मर रहे हैं, एक्सीडेंट हो रहा है, तड़प तड़प के मर रहे हैं। इससे सरकार को छवि या इतना गलत नियत है कि जो कि सभी को तबाह कर रही है।
देखिए, इस वक्त हम मौजूद हैं, हमारे सामने एक महिला है। आपका नाम क्या है? अच्छा अच्छा, ये बताइए अब की बार किसकी सरकार आप चाह रही हैं?
सरस्वती सिंह। मुलायम सिंह।
मुलायम सिंह की। अच्छा, उसमें क्या विशेषता है लगी आपको, कुछ बताएंगी? देखिए, इस समय हम मौजूद हैं पलीगढ़ के एक क्षेत्र में जहां महिलाएं वो बरसीन वगैरह काट रही थी, चने की फ़सल काट रही थी। उन्हीं से जानना चाहते हैं कि अब की बार किसकी सरकार और कौन सी सरकार इनके लिए लाभकारी रही है। आपका नाम?
गिरसा।
क्या करती हैं आप? बतावें, उसमें संकोच की बात नहीं है। क्या काम है? खेती?
खेती बाड़ी न करीला।
अच्छा, पशु वगैरह भी कुछ पाले हैं आप?
हाँ, पशु तो हइये बाटे, भैंस गाय हइये है।
अच्छा, तो अब की बार के के, के सरकार में आवे के चाहे, कुछ आपके विचार बताइए।
हमार तो विचार है मुलायम के।
मुलायम के।
हाँ।
अच्छा, मोदी कहत रहने कि सबका साथ सबका विकास, तो कितना विकास भइल?
का विकास भेल? कुछ तो ना भेल।
तो मतलब के के आवे के चाहिए? कांग्रेस गठबंधन, सपा बसपा गठबंधन और भाजपा गठबंधन, के के आपके चुने के बाद?
हाँ, हम तो सोचते कि मुलायमे हो जा।
अच्छा, आप बताइए माता जी, आपका शुभ नाम?
हाँ।
उनाई बारी का बकी उनाई बारी बतिया।
अच्छा, आप बताइए, अब की, अब की बार किसकी सरकार?
मुलायम के।
आप आप बताइए कि अब की बार किसकी सरकार?
आ हम तो सोचत हैं कि मायावती आ जाए।
फिर क्या विशेषता लग रही है?
हमके ये सुविधा है कि हम स्कूल में खाना भी बनाइला आ हमार तनख्वाह भी बढ़े के चाहिए। आ हम बिना खेती गृहस्थी का हई कौनो रोजी रोटी लगल न।
हम्म। अभी तो आप कुछ खेती में कुछ काट उट रही थी, क्या कर रही थी?
आ तो हमार नहीं खे ना हम दूसरे के खेत में न बाड़ी।
घास पर।
इतनी न बा हम तो भाई मजूरा आदमी बाड़ी।
आपका नाम?
आशीष कुमार सिंह
आप ये बताइए, अब की बार किसकी सरकार?
अखिलेश यादव।
अच्छा क्या मोदी जी ने कहा था कि सबका साथ सबका विकास, क्या सबका विकास हो रहा है या नहीं हो रहा है?
कुछ भी नहीं हो रहा है थोड़ा भी नहीं हो रहा है।
आखिर क्या दिक्कत आप, आपको लगी, कुछ बताएँगे?
कुछ काम नहीं हो रहा है हम लोगों को कुछ मिल नहीं रहा है विकास नहीं हो रहा है।
विकास नहीं हो रहा है।
अच्छा क्या अखिलेश सरकार में विकास हुआ था?
हाँ बहुत हुआ था। उन्हीं के then पे सब रोड बन रहा है सौ नंबर चल रही है।
आपका शुभ नाम?
चेतन सिंह
आप ये बताइए कि अब की बार किसकी सरकार?
अखिलेश यादव।
अखिलेश यादव। क्या मोदी जी के विकास से संतुष्ट नहीं है आप लोग?
नहीं है।
क्यों आखिर?
क्यों कोई विकास विकास ही नहीं किए हैं।
शुभ नाम?
अनिल सिंह।
अच्छा ये बताइए, अब की बार किसकी सरकार?
अखिलेश सरकार।
क्यों आखिर मोदी जी ने विकास नहीं किया गया?
नहीं
मोदी जी ने तो कहा था सबका साथ सबका विकास।
नहीं किए हैं।
नहीं किए हैं।
स्कॉलरशिप भी नहीं दिए हैं।
क्या में पढ़ रहे हैं आप?
I T I.
आपका नाम क्या है?
शिवम यादव
अच्छा ये बताइए यादव जी, अब की बार किसकी सरकार?
अखिलेश यादव की सरकार।
आखिर क्यों? मोदी जी तो कह रहे हैं कि सबका साथ सबका विकास। क्या मोदी जी का विकास अच्छा नहीं लगा?
नहीं अच्छा लगा।
क्यों आखिर?
क्यों आखिर की हम लोग के हम लोग के चौवे हैं इन इन सभी का दूध भी बहुत गलत तरीके से बेचे जा रहे हैं।
आपका व्यवसाय क्या है? खेती है, दूध का है, क्या है?
खेती है दूध भी बेचा जाता है।
तो मतलब अब की आप किसके साथ जाएँगे?
अखिलेश यादव।
आपका नाम?
ममता।
ममता। ममता जी, ये बताइए, अब की बार किसकी सरकार?
अखिलेश की सरकार।
आखिर देखिए, मोदी जी ने कहा सबका साथ सबका विकास।
हम्म, कुछ नहीं विकास हुआ सब खराब ही खराब सुनाई दे रहा है।
कितना विकास हुआ आपका? आपको क्या लगता है?
कोई ठीक नहीं है। मोदी की नहीं सरकार हो अखिलेश की है।
अच्छा, आखिर इसमें क्या आपको विशेषता लगती है? अखिलेश जी से क्या लाभ है?
सब लाभ लाभ है बच्चों की पढ़ाई लिखाई।